मरीज करते रहें इंतजार, निर्धारत समय से दो गंटे बाद तक नहीं पहुंचे डॉक्टर कई मरीजों को बिना इलाज करा ही लोटना पड़ा खवेश्योपुर की करहल विकास खंड के साहूदाहिक स्वास्त केंदर से है जहां अभी कुछ समय से आने में ताओं और लापरवाई का केंदर बन चुके अस्पताल की ववस्ताय सुधरने का नाम ही नहीं ले रहे हैं आश्रनिवार को कई मरीज अपना इलाज करवाने के लिए सुबा नौ बचे हास्पिटल पहुंचे और बहुत देर तक डॉक्टरों का इंतजार करते रहे मगर ओपीडी में मरीजों का देखने का समय सुबा नौ बचे का होने के बावजूद भी ग्यार बचे तक डॉक्टर ओपीडी में नहीं पहुंच रहे हैं आज के वीडियो जहां एक और डॉक्टरों की मनमर्जी और लापरवाही की पोल खोल रहे है तो वहीं कराहल वीएमो के प्रवंदन की भी हकीकत बया कर रही है कि वीएमो का अस्पताल स्टाप पर कैसा प्रभाव रहा होगा जहां डॉक्टर ही समय पर जूटी नहीं करेंगे उनकी बनाई हुई देनिक समय सारनी की धज़्यां उड़ा रहे है आज कराहल निवासी मुनेश जाटाव अपनी बच्चे का इलाज कराने अस्पताल आये थे उन्हें डॉक्टरों का इंतजार करकर के अंध में बिना इलाज करवाही वापस लोटना पड़ा और आपको बता दी कि ऐसा आज ही नहीं हो रहा है कराहल अस्पताल में हर बार ये लापरवाही देखने को मिलती है अब आप ही सोचिए या मरीजों को क्या ही इलाज होता होगा कि इस तरह कराहल में सौस्त के छेते में कुछ बहतर करने की प्रदेश सरकार की मंशा पूरी हो पाईगी फलाल खबर पजुला सौस्त अधिकारी जेस राजभूत इसमामने में जाच कर कारिवाही की बात कह रहे है देखी संबादा था अमित कुमार श्रिवास्तर की रिपोर्ट आप अस्पताल किसलिए आई हैं? तो अभी 11 बज रहे हैं डॉक्टर नहीं आए हैं? क्या नाम है तुम्हारा मुनेश जाड़ा क्या परिशानी मुनेश यहां एक गंडे वड़ाओं अभी तक कोई नहीं आया ना डॉक्टर आए है तो यहां तो लिखाए कि 9-2 बज तक जूटी है कितने नहीं बज़ नहीं आए हैं लेकं डॉक्टर साब नहीं आया कोई नहीं बैठा यहां अभी आपके अस्पता से वापस जा रहे हैं और क्या करें तो डॉक्टर नहीं है तो किसको दिखाएं आच्छा कितना सम्हों गय अभी कोई डॉक्टर नहीं आए यहां ऐसे तो तुमाम मरीज बापिस चले गए होंगे अभी तक नहीं चले गए और आप अस्पताल किसली आई है बच्चे बट आवा अच्छा कितने देर हो गई आपको आए दस बज़ दस बज़ आए ते अभी तक डॉक्टर साब नहीं कितने बज़ रहे हैं अभी ऐच करण फ़्याहण आठाशक्ता वज तक हो रही है और तक नहीं है डॉक्टर साब अभी को बहुत को ध newly गई G聞 कर दो कर दो